दोस्तों, आप अपना कंप्यूटर में windows 7, 8 या 10 जो भी यूज़ कर रहे हैं उसको आप कैसे windows 11 में upgrade कर सकते हो, इस वीडियो में यही दिखाने वाले हैं।
मैं इसको windows 10 में दिखाने वाला हूँ, लेकिन आपका अगर windows 7, 8 या windows 10 जो भी है प्रोसेस सेम ही रहेगा।
इस प्रोसेस का आगे बढ़ने से पहले कुछ चीज़ें आपको जान लेना बहुत ज़रूरी है और आपका जो कंप्यूटर है उसमें कुछ चीज़ें भी करना ज़रूरी है। सबसे पहले आप अपना कंप्यूटर का बायोस मेनू को एक्सेस करिए। बायोस मेनू को कैसे एक्सेस करना है उसके लिए आप स्क्रीन पे एक फ़ोटो देख सकते हो, उसको एक रेफर में ले सकते हो। अगर फिर भी आपको नहीं पता चल रहा है तो आप एक काम करो, गूगल पे जाके अपना लैपटॉप या कंप्यूटर जो भी है उसका मॉडल नंबर देकर सर्च करो बायोस मेनू क्या है, तो आपको मिल जाएगा। उसके बाद बायोस मेनू में जाके आपको अपना कंप्यूटर का जो सिक्योर बूट है वो अगर इनेबल है तो उसको सिंपली डिसेबल कर दीजिए, नहीं तो ये जो सिक्योर बूट है आपको windows 11 में अपडेट करने नहीं देगा। सिक्योर बूट अगर डिसेबल कर लिए हैं, अभी आपको एक और चीज करना है कि अपना कंप्यूटर में वर्चुअलाइजेशन, किसी किसी कंप्यूटर में वो हाइपर भी के नाम पे भी ये ऑप्शन आता है, तो आपका कंप्यूटर में हाइपर भी या वर्चुअलाइजेशन जो भी है उसको इनेबल कर देना है। ये सब चीज़ें करने से पहले आप अपना कंप्यूटर का जो एक बार बैकअप कर लीजिए। बैकअप कैसे करना उसके लिए आई बटन में एक वीडियो दिया हुआ है और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो दिया हुआ है, उसको आप एक बार देख लीजिए। और ये प्रोसेस के दौरान आपका कंप्यूटर बहुत बार रिस्टार्ट हो सकता है, आपको डरना नहीं है, रिस्टार्ट हो जाएगा। फिर स्टार्ट होने के बाद वो जो प्रोसेस है ऑटोमेटिक आगे बढ़ता चला जाएगा, आपको कोई टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। और आप अपना कंप्यूटर या लैपटॉप जो भी आप यूज करें उसमें पावर सप्लाई इनफ होना चाहिए, यानी कि पावर का जो केबल है वो आप ऑलवेज कनेक्ट करके रखिए, नहीं तो कभी भी अगर आपका कंप्यूटर शटडाउन हो जाएगा Data Loss परमानेंटली हो सकता है। दोस्तों, मेरा जो वीडियो है 96% लोग उसको देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब करो यार। सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आपका भाई आगे कैसे बढ़ेगा, थोड़ा सा हेल्प कर दो, सब्सक्राइब करने में कोई पैसा नहीं लगता।
सबसे पहला जो काम है दोस्तों, आपको आपका कंप्यूटर का इंटरनेट कनेक्शन ऑफ कर देना है जैसे ही आपका जो आईएसओ फाइल डाउनलोड कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद अभी आप दिस पीसी को ओपन करके डाउनलोड फोल्डर में चले जाइए और यहाँ पे ये जो आपने डाउनलोड किया था windows 11 का जो आईएसओ, इसके ऊपर राइट क्लिक करके आप माउंट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। फिर यहाँ पे ये जो सेटअप ऑप्शन है इसके ऊपर डबल टैप करिए, फिर आप यहाँ पे येस कर दीजिए और इसको थोड़ा मिनिमाइज कर देते हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप वेट कर लीजिए, क्योंकि विंडोज़ का जो सेटअप है वो एक से लेकर के हंड्रेड परसेंट तक कंप्लीट करेगा तभी आगे बढ़ पाएगी। हंड्रेड परसेंट जैसे ही हो जाएगा आपके सामने कुछ इस तरीके का डिस्प्ले आ जाएगा। आप यहाँ पे इसको अनचेक करिए, फिर आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए और यहाँ पे ये जो है नो नो राइट now इसका सेलेक्ट करके फिर आप नेक्स्ट करिए। यहाँ पे भी थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपको वेट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ ऐसा पॉपअप आ जाएगा, तो आप इसको थोड़ा आप चाहे तो रीड आउट कर सकते हैं। तो इसके बाद आप यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर दीजिए, फिर थोड़ा सा टाइम लगेगा, वेट कर लीजिए। उसके बाद ऐसा वाला स्क्रीन आएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे install Windows 11 प्रो और keep personal files and apps, ये वाला जो रिकमेंडेड ऑप्शन है आपको इसी को सिलेक्ट करके आगे बढ़ना है, क्योंकि इस ऑप्शन में आपका क्या होगा, यहाँ पे डिस्प्ले पे ये जो आपका दिख रहा है, जितना भी ऑप्शन आपको दिखता है, जितना भी फाइल्स आपको दिख रहा है, यहाँ पे सारा फाइल्स, सारा का सारा फाइल्स जो है वो आपका windows 11 में जो सेटअप होकर रेडी होके आएगा, उसमें आपको डेस्कटॉप में कुछ बिल्कुल ऐसे ही दिखेगा, कोई सेटिंग्स, कोई एप्लीकेशन, कोई फाइल्स कुछ भी डिलीट नहीं होगा। तो इसके ऊपर आप ऐसे करके इसको चेंज भी कर सकते हो। यहाँ पे देखिए keep personal files only, that means आपका ये जो यहाँ पे जो फाइल्स है वो रहेगा, लेकिन आपका जो कंप्यूटर का जो सेटिंग्स है वो नहीं रहेगा। तो यही वाला रिकमेंडेड रहेगा। और कीप नथिंग अगर करेंगे तो आपका कंप्यूटर में फ्रेश वाला install होगा। तो personal files, keep personal files and apps, इस ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करिए। फिर थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप वेट करिए।
फिर यहाँ पे install पे क्लिक कर दीजिए।
फिर आपको इस जगह पे यहाँ से 0 से 100% तक जब तक कंप्लीट होगा आपको वेट कर लेना है। सब कुछ कंप्लीट हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ पे दिखाएगा your PC will restart in a few moments. आपको कुछ नहीं करना है, आपको जस्ट वेट करना है, ऑटोमेटिकली जो है अपना रिस्टार्ट होके आगे का जो काम है वो होता रहेगा। यहाँ पे भी आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है, जो है सब कुछ सेटिंग्स वगैरह रेडी हो रहा है। यहाँ पे भी दोस्तों वर्किंग ऑन अपडेट्स 0% लेकर 100% हो जाएगा, तो आपका जो कंप्यूटर है वो फुल्ली windows 11 में अपडेट होके आपके सामने रेडी हो जाएगा। तो तब तक आपको वेट कर लेना है। देख सकते हैं दोस्तों कंप्यूटर जो है windows 11 में अपडेट हो चुका है। अभी थोड़ा और टाइम लगेगा, आपको थोड़ा और वेट करना है। अभी ये जो कंप्यूटर है जस्ट ओपन होने वाला है। अभी ये ओपन हो चुका है, थोड़ा फटाफट इसको पासवर्ड देके ओपन कर लेते हैं। अभी यहाँ पे और थोड़ा टाइम लगेगा, एक दो मिनट टाइम लग सकता है, वेट करिए। फाइनली दोस्तों अब मेरा जो कंप्यूटर है वो windows 10 से windows 11 में कम्प्लीटली अपडेट हो चुका है। अब देख सकते हो, और यहाँ पे डेस्कटॉप में जो जो फाइल था वो फाइल भी यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो डेस्कटॉप पे एक फ़ोटो था और यहाँ पे आप दिस पीसी में जा रहे हैं। देखिए दिस पीसी को ओपन करके फिर हम लोग यहाँ पे डाउनलोड फोल्डर में जा रहे हैं। यहाँ पे डाउनलोड फोल्डर में जो हम लोगों ने डाउनलोड किया था windows 11 का आईएसओ, यहाँ पे वो भी है, यानी कि कोई भी डेटा आपका लॉस यहाँ पे नहीं हुआ है। और पिछले वाले एक वीडियो में मैं दिखाया था windows 11 को अपडेट करने के बाद आप उसका जो सेटिंग्स है, कुछ नया चीज़ें जो ऐड हुआ है उसको आप कैसे इनेबल कर सकते हो, वो सब चीज़ें मैं दिखाया हूँ। उस वीडियो को आप एक बार देख लीजिएगा, तो आपका जो windows 11 है उसका जो यूज़र एक्सपीरियंस है और भी बेहतर होने वाला है।
उम्मीद करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, थोड़ा सा भी हेल्प मिला है, थोड़ा सा भी मदद मिला है, कुछ सीखने को मिला है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और लाइक करने के साथ साथ दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है ना तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो बेल वाला आइकन है उसको ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसी टेक्नोलॉजिकल वीडियोस और ट्यूटोरियल रिलेटेड वीडियोस मैं अपना चैनल में अपलोड करता रहता हूँ, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर आपका भी मन में कोई सवाल है या सुझाव है तो देर किस बात का, नीचे कमेंट में बताइए आपको कौन सी चीज़ के ऊपर वीडियो चाहिए, आपका क्या प्रॉब्लम हो रहा है, तो मैं कोशिश करूँगा उसके ऊपर वीडियो बनाने का। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।